Hello students, welcome to study Hindi. आज हम क्लास एट की मधुप हिंदी पाठमाला से पाठ सात bastar janjati mai tumba को पढ़ेंगे, जिसके रचनाकार हैं रुद्र नारायण पानीग्रही। बस्तर के जनजातीय समाज में तुंबा या तुमा उनकी जीवन यात्रा का एक अहम हिस्सा है। उनके ग्राम्य जीवन में तुंबा एक हमसफर की तरह विद्यमान है। बस्तर के आदिवासी समाज की तरह भारत के अन्य प्रदेशों के आदिवासी भी तुंबा का उपयोग करते हैं। बस्तर की जनभाषा में इसे तुमा या तुमड़ी कहा जाता है। कहा जाना उचित होगा कि बस्तर की वनवासी संस्कृति में तुंबा का अहम योगदान है। जब कभी बस्तर के ग्रामीण अंचल का आदिवासी परिवार हाट बाजारों, खेत खलिहानों, कोर्ट कचहरी में या अपने सगे संबंधियों के यहाँ विशेष प्रयोजन से जाता है तो उनके सुख दुख का साथी तुंबा उनके कंधों पर होता है, जो उसकी राह का हमसफ़र भी होता है। तो सबसे पहले तो यह बस्तर एक स्थान का नाम है जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है और लेखक कहते हैं कि यह जो तुंबा है यह बस्तर के आदिवासी जनजाति समाज के जीवन का एक अहम हिस्सा है। वो हमेशा इसे अपने साथ रखते हैं, चाहे वो कहीं जा रहे हो, अपने परिवार के पास जा रहे हो, बाजार जा रहे हो, खेत खलिहान कहीं भी जा रहे हो, ये हमेशा इसे अपने कंधे पर लटका कर चलते हैं, इसलिए इसे उनकी राह का हमसफ़र भी कहा गया है। बस्तर के आदिवासी अपनी जनभाषा में तुंबा को तुमा या तुमड़ी कहते हैं। साथ ही इस तुंबा का उनकी वनवासी संस्कृति में अहम योगदान है। तुंबा अर्थात लौकी का सूखा फल जिसके सूख जाने के बाद उसका ऊपरी आवरण सख्त हो जाता है। इस सख्त आवरण के अंदर के बीज तथा सूखे हुए गूदे को सावधानीपूर्वक बाहर निकालकर अंदरूनी भागों की सफाई कर ली जाए तो वही सूखी लौकी तुंबा कहलाती है। लौकी हमारे जीवन में एक तरकारी या सब्जी ही नहीं वरन एक औषधि के रूप में भी विद्यमान है। कहा जाता है कि लौकी की उत्पत्ति अफ्रीका में हुई, अफ्रीका से होते हुए यह भारत पहुंची। तो यहाँ पर ये तुंबा क्या है? ये तुंबा लौकी का ही सूखा हुआ रूप है। इसे बनाया कैसे जाता है? तो सबसे पहले लौकी के ऊपरी भाग को काटकर उसके अंदर के बीज और जो गूदा है उसे निकालकर साफ किया जाता है और इसे सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। जब यह सूख जाता है तो कठोर बन जाता है और इसी सूखी हुई लौकी को कहा जाता है तुंबा। वैसे लौकी का इस्तेमाल हम सब्जी के रूप में भी करते हैं, है कि नहीं? विभिन्न तरह की सब्जियां बनाई जाती है लौकी से और साथ ही यह लौकी औषधि के रूप में भी हमारे काम आती है। तो इस लौकी के कई सारे गुण हैं और इस लौकी की उत्पत्ति जो है वो अफ्रीका में हुई थी और अफ्रीका से ही होते हुए ये भारत पहुंची थी।
लौकी का मानव भोजन से नाता बहुत पुराना है। मेक्सिको की गुफाओं में ईसा से 7000 से 5500 वर्ष पूर्व व मिस्र के पुराने पिरामिडों में ईसा से 3500 से 3300 वर्ष पूर्व इसकी उपस्थिति इसके प्राचीनतम होने के सबूत दोहराती है। भारत में मालाबार तट और देहरादून के नम जंगलों में यह आज भी जंगली रूप में पाई जाती है। भारत में इसे हिंदी में लौकी, कद्दू, दूधी, लौका तथा घिया के नाम से जाना जाता है। यह स्वास्थ्य के लिए अच्छी मानी जाती है। इसका वानस्पतिक नाम लेजिनेरिया सिसेरेरिया है। यह दो प्रकार की होती है, पहली बेलनाकार तथा दूसरी गोलाकार। लंबी लौकी का आकार बोतल की तरह होने के कारण अंग्रेजी में इसे बॉटल गार्ड भी कहते हैं। लौकी जनवरी से मार्च और वर्षा ऋतु में जून से जुलाई के महीनों में पाई जाती है। तो यहाँ मानव समाज जो है बहुत पहले से ही लौकी का इस्तेमाल करते हुए आया है, जिसकी जानकारी हमें मिलती है मेक्सिको की गुफाओं से तथा मिस्र के पुराने पिरामिडों में इसकी उपस्थिति के कारण हमें यह पता चलता है कि इसका संबंध मानव के साथ बहुत ही पुराना है। भारत में भी मालाबार तट और देहरादून के नम जंगलों में इसके जो जंगली रूप हैं वो आज भी पाई जाती है। साथ ही इसके कई तरह के रूप हैं और जिसकी वजह से इसके कई नाम भी हैं। जैसे भारत में ही इसे लौकी, कद्दू, दूधी, लौका, घिया आदि नामों से जाना जाता है। यह स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है और इसका वानस्पतिक नाम है लेजिनेरिया सिसिरेरिया। तो जैसे कि मैंने कहा कि इसका जो रूप है वो अलग-अलग होता है, जैसे आप चित्र में देख ही सकते हैं। यह बेलनाकार भी होती है, गोलाकार भी होती है, इसके अलग भी कई तरह के आकार इसके हैं। और क्योंकि इसका एक रूप लंबा और बोतल की तरह का होता है तो इसका एक नाम अंग्रेजी में बोतल गार्ड भी रखा गया है। और भारत में लौकी जो है वो जनवरी से मार्च और जून से जुलाई के महीनों में पाई जाती है। लौकी से तरह-तरह के व्यंजन भी बनाए जाते हैं। लौकी की एक खासियत यह भी है कि इसे व्रत या उपवासों में भी खाया जाता है। इसका हलवा, सब्जियां, छिलके की चटनी, सांभर एवं लजीज मिठाइयाँ बनाई जाती है। एक ओर इसके काफ़ी फायदे हैं, वहीं दूसरी ओर इसके नुकसान भी है। कभी भी लौकी का उपयोग करने से पहले यह भी जांच ले कि लौकी कड़वी है या मीठी। लौकी का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन के लिए भी किया जा सकता है। लौकी के ताज़ा छिलके को पीसकर लगाने से त्वचा में निखार आता है। लौकी के पत्तों का रस निकालकर अर्श या मस्से पर लगाने से अर्श या मस्सा दूर हो जाता है। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि लौकी कई प्रकार के होते हैं, लेकिन उनका आकार अलग-अलग तरह का होता है, वैसे ही लौकी से कई तरह की सब्जियां भी बनाई जाती है। लौकी का हलवा, लौकी की सब्जी, इसके छिलके की चटनी, सांभर और मिठाइयाँ और भी कई तरह की चीज़ें लौकी से बनाई जाती है। इसके काफ़ी फ़ायदे हैं, साथ ही यह औषधि के रूप में भी काम आता है। लेकिन लौकी खाने से पहले यह जान ले कि वह मीठी है या कड़वी, क्योंकि खाने के मामले में कभी-कभी यह बुरा अनुभव भी करा सकती है। वैसे लौकी का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन के लिए भी किया जा सकता है। जैसे लौकी के छिलके को पीसकर अगर चेहरे पर लगाए, त्वचा पर लगाए तो उसमें निखार आ जाता है। साथ ही लौकी के पत्तों के रस को निकालकर मस्सा में लगाने पर मस्सा क्या हो जाता है, दूर हो जाता है। इसके और भी कई सारे गुण हैं जिसे हम और आगे पढ़ेंगे। बस्तर की जनभाषाओं में लौकी के प्रकारों को लाऊ, भैंस लाऊ, किंदरी लाऊ, लामड़ी लाऊ, डीरा लाऊ, तुमड़ी लाऊ, पिता लाऊ, जोगी लाऊ, महादेव लाऊ, छानी लाऊ, कसा लाऊ, टिरका लाऊ, बांडा लाऊ आदि नामों से पुकारा जाता है। इस लौकी के पके हुए फल को बेल पर ही पककर सूख जाने के लिए छोड़ दिया जाता है। जब बेल पूरी तरह सूख जाती है तो पके एवं सूखे फलों को तोड़ लिया जाता है तथा इन फलों को कुछ समय के लिए छांव में सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। इन सूखे फलों के ऊपरी हिस्से से एक गोलाकार हिस्सा काट लिया जाता है तथा उसके अंदर के सूखे गूदे वाले हिस्से में पानी भरकर छोड़ दिया जाता है। लगभग एक हफ्ते में उसके सूखे हुए भाग पानी के कारण सड़ जाते हैं, जिन्हें नुकीले लोहे के औजारों से तुम्बा के अंदर से बाहर निकाल लिया जाता है। उसके भीतरी भागों को अच्छी तरह सुखाकर साफ कर लिया जाता है। यही फल तुम्बा कहलाता है। तो बस्तर की जनभाषाओं में भी लौकी के कई प्रकार हैं। तो ये सारे नाम जो हैं वो लौकी के अलग-अलग उसके रूप के अनुसार उनके नाम यहाँ पर इन्होंने दिए हैं। और जैसे कि हमने पढ़ा कि लौकी को ही सुखाकर बनाया जाता है, क्या तुम्बा बनाया जाता है, तो यहाँ पर एक डिटेल प्रोसेस दिया गया है, इसे देख लेते हैं। सबसे पहले तो लौकी से तुम्बा बनाने के लिए लौकी को उसके बेल पर ही पककर सूख जाने के लिए छोड़ दिया जाता है। जब वह पूरी तरह सूख जाती है तो उस पके हुए लौकी को तोड़ लिया जाता है और कुछ समय के लिए छांव में इन्हें सूखने के लिए रख दिया जाता है। इसके बाद इन सूखे हुए फलों के जो ऊपरी भाग है उनको काट दिया जाता है और उसके अंदर के जो सूखे गूदे वाले हिस्से में पानी भरकर छोड़ दिया जाता है। और जब पानी छोड़ दिया जाता है तो क्या हो जाता है, पानी के साथ मिक्स हो जाता है, पानी के साथ घुल मिल जाता है और सड़ जाता है अंदर। और सड़ जाने के बाद किसी नुकीली औजार से उसे बाहर निकाल दिया जाता है। लौकी के अंदर के भाग को पूरी तरह खाली किया जाता है तथा भीतरी भाग को अच्छी तरह सुखाकर साफ किया जाता है और यही कहलाता है तुम्बा। तो उम्मीद है आपको जो ये तुम्बा बनाने की प्रक्रिया है वो समझ में आ गई होगी।
बस्तर की जनजातियों के द्वारा पकी हुई लौकी पर चाकू के उकेरे गए पारंपरिक चित्रों को ही यहाँ लौकी आर्ट या तुम्बा आर्ट कहा जाता है। बस्तर के आदिवासी अपनी दैनिक उपयोगी वस्तु के प्रति काफ़ी सजग होते हैं। वे उन वस्तुओं को सजाने संवारने में भी दिलचस्पी रखते हैं। वे चाहे उनके हाथों और कंधों में सजने वाले तीर धनुष हो, कुल्हाड़ी हो, कटार हो, पारंपरिक गहने, कंघी हो या चाहे तुम्बा हो, उसे कलात्मक रूप अवश्य देते हैं। तुम्बा में वे गर्म सलाखों और नुकीले औजारों की मदद से पारंपरिक रेखाओं को उकेरते हैं। उनके रेखा चित्रों में उनकी कल्पना बसती है। चित्रों में बेल बूटे, पशु पक्षी, मानव आकृतियां और उनकी पसंदीदा वस्तुएं होती है। तो बस्तर की जनजातियों में एक मुख्य बात यह भी है कि वो सजने संवारने में काफ़ी दिलचस्पी दिखाते हैं, इसीलिए वे अपने किसी भी वस्तु पर पारंपरिक चित्रों को उकेरते हैं, उन्हें बनाते हैं वहाँ पर। वैसे ही वे पकी हुई लौकी पर भी चाकू से पारंपरिक चित्रों को बनाते हैं और इसी चित्रों को और इसी कलात्मक प्रक्रिया को कहा जाता है तुम्बा आर्ट, क्योंकि तुम्बा में वे विभिन्न तरह के अपने पारंपरिक जो चित्र हैं उन्हें उकेरते रहते हैं, तो इसे ही कहा जाता है तुम्बा आर्ट। वैसे तुम्बा ही नहीं, वे अपने किसी भी वस्तु पर इस तरह से चित्र बनाते रहते हैं, जिसमें तीर धनुष हो या फिर कुल्हाड़ी कटार हो या फिर कोई भी पारंपरिक चीज, कंघी, गहने, सभी पर वो अपना कलात्मक छाप छोड़ते ही हैं। और इन चित्रों को वे नुकीली औजारों की मदद से बनाते हैं। इन चित्रों में बेल बूटे, पशु पक्षी, मानव आकृतियां और उनकी पसंदीदा वस्तुएं होती हैं। एक बार उकेरने के बाद इन आकृतियों को मुलायम साबुन से धो दिया जाता है तथा लकड़ियों में लगने वाले वार्निश तथा वैक्स से पॉलिश कर चमका लिया जाता है। वही नाइट लैंप बनाने के कार्य में तुम्बा में छोटे बड़े बारीक छिद्रों का इस्तेमाल करते हुए रोशनी निकलने का स्थान बना लिया जाता है, जिससे बंद कमरे में रोशनी का प्रसार हो सके। इन तुम्बों में छिद्र बनाने का कार्य भी आकर्षक होता है। उन तुम्बों में होल्डर और बल्ब लगाकर बाजार में बेचने के लिए भेज दिया जाता है। तो नुकीली औजार से तुम्बा में आकृति बनाने के बाद उसे मुलायम साबुन से धो दिया जाता है, साथ ही वैक्स लगाकर उसे पॉलिश करके चमकाया जाता है। तुम्बा से नाइट लैंप भी बनाया जाता है, जिसमें तुम्बा पर छोटे-छोटे छेद किए जाते हैं और रोशनी निकलने का स्थान बनाया जाता है। उसके बाद उन तुम्बों के अंदर होल्डर में बल्ब लगाकर उसे जलाया जाता है, जिससे कि उनके छिद्रों से रोशनी का प्रसार होता है। आपको इस तरह के लैंप बाजारों में भी देखने को मिल जाएंगे, जो कि तुम्बा से बने होते हैं।
त्योहार पर्व के अवसर पर तुम्बा मुखौटों के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तुम्बों से बने अलग-अलग प्रकार के मुखौटे अभिनय में जान भर देते हैं। सूखी लौकी के बाहरी हिस्से पर आँख, मुंह, नाक बनाकर चेहरे को ढकने के लिए बनाया गया टुकड़ा ही मुखौटा कहलाता है। तुम्बा का फूट जाना अर्थात अनर्थ होना। एक कहावत प्रचलित है, तुमा गला फूटी देव गला उठी, अर्थात किन्हीं अपरिहार्य कारणों से यदि तुम्बा फूट जाता है तो लोक जीवन में समझा जाता है कि उनकी देवी देवता उनसे रुष्ट हो गए हैं। तुम्बा उनके जीवन में देवतुल्य माना जाता है। तो तुम्बा का उपयोग जो है वो त्योहारों और पर्व में भी किया जाता है, मुखौटे के रूप में किया जाता है। सूखी लौकी को काट कर उसमें आँख, नाक, मुंह के हिस्से बनाए जाते हैं और एक मुखौटा का रूप दे दिया जाता है। और ये मुखौटे क्या करते हैं, इन मुखौटों का इस्तेमाल वे पर्व त्योहारों में अभिनय के समय करते हैं, तो इस रूप में भी तुम्बा का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही बस्तर की जनजाति में तुम्बा बहुत ही पूजनीय वस्तु भी है। ऐसा माना जाता है कि अगर किन्हीं कारणों से तुम्बा फूट गया तो ऐसा समझा जाता है कि देवी देवता उनसे क्या हो गए, रुष्ट हो गए, अतः तुम्बा को देवतुल्य माना जाता है बस्तर के जनजातीय जीवन में। बस्तर की जनजातियों में पृथ्वी की उत्पत्ति के पीछे एक मान्यता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति दांतेवाड़ा जिले के ग्राम पालनार नामक गांव से जल प्रलय के साथ साथ हुई है। माना जाता है कि जल प्रलय के दौरान आदि पुरुष लौकी के सूखे पात्र तुम्बा में अपनी पत्नी के साथ बैठ गया और प्रलय के उस जल में तैरता रहा। उस आदि पुरुष का नाम था डड्डे बुरखा कवासी। तभी अचानक वहां भीमदेव प्रकट हुए और वह अपना हल उस प्रलय जल के भीतर चलाने लगे। एकाएक प्रलय जल के भीतर से पृथ्वी उभरने लगी। जिस ओर भीमदेव अपना हल चलाते उस दिशा में धीरे धीरे पृथ्वी अपने अस्तित्व में आती गई। धरती की मिट्टी ऊपर उठ आती थी और उस उठान से कहीं पहाड़, कहीं पेड़ पौधे, कहीं घास फूस का निर्माण होने लगा। सृष्टि के अस्तित्व में आने के बाद भीमदेव अदृश्य हो गए। कहा जाता है कि तैरता हुआ तुम्बा धरती के किसी टुकड़े पर टिक गया। तुम्बे के भीतर बैठे आदि पुरुष डड्डे बुरका कवासी अपनी पत्नी के साथ निकलकर भीमदेव की शरण में जा पड़े। भीमदेव ने आशीर्वाद देते हुए संसार के विकास की जिम्मेदारी उन्हें सौंपी। सर्वप्रथम डड्डे बुरका कवासी ने तुम्बा से निकलकर पास के एक अमलतास के पेड़ के नीचे विश्राम किया। अमलतास को लोक भाषा हल्की में सोनरली या भालू मसूरी कहा जाता है तथा उस पेड़ के नीचे अपने आदि पुरुष का निवास मानने के कारण अमलतास के फूलों को नहीं तोड़ते। जल प्रलय की यह रोचक घटना और पृथ्वी का जन्म पालनार गांव से प्रारंभ होना सुनने में अद्भुत लगता है, किंतु लोक मान्यता अपनी जगह लोक मान्यता है, कोई माने या ना माने।
तो हमने पढ़ा कि बस्तर के जनजातीय समाज में तुम्बा पूजनीय है और इसे देवतुल्य भी माना जाता है, लेकिन इसका क्या कारण है? तो यहाँ हम इसके कारण को जानेंगे कि वास्तव में बस्तर के जनजाति समाज में एक मान्यता है कि पृथ्वी के उत्पत्ति के पीछे भी इस तुम्बा का योगदान है। तो इनकी मान्यता है कि पृथ्वी की जो उत्पत्ति है वो दंतेवाड़ा जिले के ग्राम पालनर नाम के गांव से शुरू हुई थी, जहां पर जल प्रलय हुआ था। और माना जाता है कि उस जल प्रलय के दौरान आदि पुरुष और उनकी पत्नी एक सूखे लौकी के पात्र में उस प्रलय जल में क्या कर रहे थे, तैर रहे थे। मतलब उस प्रलय जल में उस सूखे हुए लौकी के सहारे वे टिके हुए थे। इन आदि पुरुष का नाम है डड्डे बुरका कवासी। और तभी वहां अचानक भीमादेव प्रकट हुए और उन्होंने इस जल प्रलय को रोकने के लिए इस जल प्रलय पर अपना जो हल है उसे चलाने लगे। जहां जहां उन्होंने जिस दिशा में हल चलाया, धीरे धीरे उस दिशा से क्या होने लगी, धरती ऊपर आने लगी, धरती की मिट्टी ऊपर आने लगी। इससे धरती कहीं कुछ ज्यादा उठकर पहाड़ बन गई और कई जगह मैदानी भागों में परिवर्तित हो गई, कहीं पेड़ पौधे घास फूस की उत्पत्ति होने लगी, इनका निर्माण होने लगा। और जैसे जैसे सृष्टि अस्तित्व में आई और धरती की उत्पत्ति हुई, भीमादेव अदृश्य हो गए। कहा जाता है कि उस प्रलय जल में तैरते हुए तुम्बे के अंदर जो आदि पुरुष और उनकी पत्नी थी, धरती के निर्माण होने के बाद वे वहां से निकलकर भीमादेव के शरण में गए और भीमादेव ने आशीर्वाद देते हुए संसार की जो जिम्मेदारी है, संसार के विकास की जिम्मेदारी है, उन दोनों के हाथ में सौंपी। उसके बाद भीमादेव अदृश्य हो गए और जो आदि पुरुष थे डड्डे बुरका कवासी, वो सबसे पहले विश्राम करने के लिए तुम्बा से निकले और एक अमलतास के पेड़ के नीचे जाके उन्होंने क्या किया, विश्राम किया। जिस कारण से अमलतास के पेड़ को बस्तर की जनजाति में बहुत महत्व दिया जाता है। अमलतास को लोक भाषा हल्की में सोनारली या भालू मसूरी भी कहा जाता है। और क्योंकि इस पेड़ के नीचे उनके आदि पुरुष ने विश्राम किया था, अतः उनकी यह मान्यता है, अतः वे अमलतास के फूलों को नहीं तोड़ते। अब क्योंकि यह जल प्रलय की और धरती के उत्पत्ति की जो घटना है, यह एक लोक मान्यता है जो कि बस्तर के जनजाति समाज की है और वे इस लोक मान्यता पर विश्वास भी करते हैं, चाहे कोई और माने या ना माने। बर्तनों के रूप में सूखी लौकी का प्रयोग भारत के कई प्रदेशों में आदिकाल से किया जा रहा है। इन गोल या विभिन्न आकार प्रकार के तुम्बा को पानी रखने के लिए प्रयोग में किया जाता था और अब भी किया जाता है। यही नहीं, एक स्थान से दूसरे स्थान तक पानी व अन्य तरल पदार्थों के परिवहन में तुम्बा का प्रयोग होता है। बस्तर के अंदरूनी इलाकों में आज भी भोजन परोसने के लिए तथा पानी पीने के लिए बर्तनों के स्थान पर इसका प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। तो यह जो तुम्बा है यह केवल बस्तर में ही नहीं बल्कि भारत के कई प्रदेशों में बहुत पहले से इसका इस्तेमाल किया जाता आ रहा है।
और आज भी किया जाता है। और क्योंकि जिस तरह का इसका आकार है तो यहाँ पर लोग तुम्बा में या तो पानी भर कर रखते हैं या फिर आ, कई जगहों में से देखा जाता है कि भोजन परोसने के लिए तुम्बा से बने बर्तनों का प्रयोग किया जाता है। अतः बस्तर के अंदरूनी इलाके में तो यह आज भी देखने को मिलती है, साथ ही भारत के कई सारे जगहों पर भी यह देखने को मिलती है, इसका प्रयोग, इसका उपयोग देखने को मिलता है। बस्तर में प्रकृति द्वारा वरदान रूप प्रदत्त साधनों से तरह तरह के वाद्य यंत्रों का निर्माण किया जाता रहा है। आज भी आदिम समुदाय में कला और संगीत के साधकों के बीच दुर्लभ वाद्य उपलब्ध हैं। बस्तर में भतरा परजा क्षेत्र में आदिम जाति एक सितार का प्रयोग करती है जिसे किंदरी या कनेरी कहा जाता है, जो कि शास्त्रीय संगीत में वर्णित किन्नरा का ही दूसरा रूप है। इसमें बांस की एक पतली खपच्चियों में चार तार होते हैं। इसका घट सूखी लौकी का बना होता है। सूखी लौकी कहीं-कहीं एक तार का प्रयोग करते हुए एक तारा वाद्य के रूप में प्रयुक्त होती है। रामबाजा में भी तुम्बा का प्रयोग किया जाता है। तो हमने यहाँ तुम्बा के कई सारे उपयोगों को देखे, चाहे वो खाने की चीज़ों में हो, औषधि में हो, रोजमर्रा के कार्य में हो, पर्व त्योहारों में हो, तो कई तरह के उपयोग हैं तुम्बा के। साथ ही एक और चीज़ में इस्तेमाल की जाती वो है वाद्य यंत्र बनाने में। तो हमारे भारतीय संस्कृति में कई सारे ऐसे वाद्य यंत्र बने हैं जो अपने आप में ही क्या है, महत्वपूर्ण है और साथ ही दुर्लभ भी है। बस्तर में भरता परजा क्षेत्र में आदिम जाति एक सितार का प्रयोग करती है जिसे किंदरी या कनेरी कहा जाता है, जो कि शास्त्रीय संगीत में किन्नरा जो वाद्य यंत्र है उसका ही दूसरा रूप है। इससे एक तारा हो या फिर कई तरह के वाद्य यंत्र बनाए जाते हैं और प्रयोग में लाए जाते हैं। आज भी रामबाजा में भी तुम्बा का प्रयोग किया जाता है। तो वाद्य यंत्र बनाने में भी तुम्बा का इस्तेमाल किया जाता है। उसी तरह बीन भी संगीत वाद्य है और इसका उपयोग प्राचीन समय से होता आ रहा है। इस वाद्य का उपयोग मुख्यतः भारत में सपेरों के द्वारा सांप का तमाशा दिखाने के लिए या सांप पकड़ने के लिए किया जाता है, किंतु बीन कोई शास्त्रीय साज नहीं है, इसे लोक साज कहा जा सकता है। इसे पुंगी या तुम्बी भी कहा जा सकता है। यह साज अब लुप्त प्राय है। पश्चिम बंगाल में बाउल लोक गायकों द्वारा तुम्बा का प्रयोग खुमक या खमक वाद्य के लिए किया जाता है, जिसका प्रयोग बाउल गायकी में किया जाता है। तो हमने सफेरों को देखा है बीन के साथ, वो बीन किससे बनाया जाता है? वो भी तुम्बा से ही बनाया जाता है। भले ही आज इसका प्रचलन देखने को नहीं मिलता है, आज हमें सफेरे भी देखने को नहीं मिलते हैं। यह कोई शास्त्रीय साज नहीं है बल्कि लोक साज है। इसे पुंगी या तुम्बी भी कहा जाता है।
और साथ ही तुम्बा से एक और वाद्य यंत्र बनाया जाता है जो कि पश्चिम बंगाल में बाउल लोकगीत के लिए उपयोग में लाया जाता है। यह है खुमक या खमक, ठीक है, और यह भी तुम्बा से ही बनाया जाता है। बाउल गायकी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह हमने तुम्बा के कई सारे उपयोगों को देखा, ना ही बस्तर समाज में बल्कि भारत के अन्य क्षेत्रों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है उस रूप में, चाहे खाने के पदार्थ से लेकर हो या फिर मुखौटा बनाने हो या फिर वाद्य यंत्र बनाना, कई सारे चीज़ों में तुम्बा का इस्तेमाल किया जाता है। तुम्बा के द्वारा उन चीज़ों को बनाया जाता है। और यहीं पर यह पाठ समाप्त हो जाती है। तो हमने पढ़ा bastar janjati में तुंबा। चलिए अब हम इस पाठ के उद्देश्य को भी देखते हैं कि यह बात हमें क्या बताना चाहती है। तो सबसे पहले तो यह पाठ हमें तुम्बा या लौकी के विभिन्न उपयोगों तथा औषधीय गुण को बताती है। साथ ही बस्तर के समाज की लोक संस्कृति, मान्यताओं, मिथकों से अवगत कराती है यह पाठ। प्राकृतिक संरक्षण की सीख देती है यह पाठ और आदिवासी जीवन में तुम्बा के विशेष महत्व को भी बतलाती है यह पाठ। तो उम्मीद है आपको यह पाठ समझ में आ गई होगी। साथ ही लौकी और तुम्बा के विभिन्न प्रकारों की भी आपको जानकारी हो गई होगी और जिनको लौकी पसंद नहीं है अब शायद उन्हें लौकी भी पसंद आ जाए। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। साथ ही मैंने मधुप के अन्य अध्यायों पर भी अपनी वीडियो बनाई है, तो आप वीडियो सेक्शन में जाके उसे चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching.